दोस्तों आज हम सीखेंगे राग बागेश्री यह राग काफी थाट से आया हुआ है और इस राग को मैंने इसमें इंडियन ग्लासिकल के नोटेशन सारे गामा और वेस्टर नोटेशन के सी मेजर स्केल में मैंने लिखा है आप रुपया इसे पहले नोट कर लीजिए चुकि यह काफी थाट से संबंदित राग है इसलिए इस राग में ग्ल और नी को मल है अब ग्ल नी तो हम सारे गामा में को मल यूज करते हैं लेकिन जब सी मेजर स्केल यूज करते हैं तो हम बी फ्लाट यूज करते हैं को मल नी क लिए डी शार्प यूज करते हैं तो इस तरह से स्केल हो जाता है C Bb A Bb C F D शार्प F A Bb C. मतलब हम लोग B यूज नहीं करेंगे Bb यूज करेंगे और D के बजाए D शार्प यूज करेंगे. तो आप इसे नोट कर लीजिए, राग बागेश्री का हम सरगमगीत सीखेंगे, तो पहले आप आरो नोट कीजिए, उसके बाद में आवरो नोट कीजिए, उसके बाद में इसकी पकड़ नोट कीजिए, और सरगमगीत हम लोग सीखेंगे, जब ताल में सीखेंगे, जब ताल में 10 बीट होती है 10 बीट होती है टोटल जैसे इसमें नोट कर लिजी आप इससे पहले आपको बताऊंगा जैसे 3 ताल में 16 बीट होती है तो इसमें 4 4 के 4 बार होते हैं वैसे इसमें 10 बीट से यहां पहले आपको 2 दिखेंगे यहां 3 दिखेंगे नोट यहां 2 दिखेंगे यह तीन नोट डिखेंगे इस तरह से 2 और 3 पाँच और 2 7 और 3 10 इस तरह से 10 beat का ये rhythm होता है इस तरह से आप सरगम या फिर C major scale में note कर लीजिए फिर हम इसको part 2 में इसका tutorial सीखेंगे flute कर जिसमें मैं आपको flute बजा करके समझा करके बताऊंगा कि हम इस राग को किस धंग से बजाते हैं तो ये इस धंग से इसका अंत्रा है आपर अंत्रे में इसी तरह से चलेंगे सरगम गी जबताल में ही रहेगा इसे आप note कर लीजिए और note करने के बाद आएए हम शुरू करेंगे इसे सीखना बासुरी पर सीखेंगे पहले हम इसे तो अभी आपने note कर लिया हुआ तो आएए चलते हैं इसके part 2 में हम सीखेंगे राग भागेश्री का फ्ल्यूट का ट्यूटोरियल आएए